हेलो दोस्तो सवागत है आप सभी के इस चैनल पे मेरा नाम है दीवाशिष एंड डिस एन एडशापना प्रोडक्शन वेलकम बैक टुट दू चैनल दोस्तो कई दूनों से मैं सोच रहा था मेरेको एक चीज बतानी रहे थी एम्टेक में जो स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने अडमिशन ले रखी हैं फिलाल के लिए उनको एक चीज बता ना रहे गया था और जो कि मैं जल्दी बताने वाला था लेकिन अभी भी इस नॉट तू लेट एंड इट इस अवाउनर कोड और एंड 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 अच्छे centrally funded university में exist करता है और यू मस्ट नो यह ओनर कोड में क्या लिखा है वन रिजन वाई शूड एक्चुली ओनर कोड में क्या लिखा है यह अगर आप नहीं जानके अगर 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 यह ओनर कोड आप फॉलो नहीं करते हो थो यू माइट फेज अडिसिपलिनरी कमिटी और कोई डिस्को वॉल जाता था बिसिकली डिस्को मतलब डिस्को बिस नरी कमिटी डिस्को मतलब डिस्कोड format अजलग अलगलग नाम हो सकते लेकिन अडी डेली की लिंग गई तो उसकी वाट लग गई ऐसा बोला जाता था तो डिसको अगर आप फिलग जाती है तो ऐसे को चीजे होती है कि जैसे आप कोई पोजिशन आफ रिस्मोंसिबिलिटी होल्ड नहीं कर सकते आपके अकेडमिक टेनियर में या फिर आपको एक्स्ट्रा करिकुलर करने से डी बार कर दिया जाता है यू कैनाट रिप्रेजेंट यूर इंस्टिटीट अट डिफरेंट कॉंपेटिशन जो की हो रही है कई कई जगा पे या फिर आप प्लेस्मेंट में भी पार्ट नहीं ले सकते तो सीरियस कॉंसिक्वेंसे से और डॉक और कोड पढ़ने वाला हूं जो कि बिट्स और पिसेस लिखे हैं और आपको ठीक से समझने पड़ेंगे जाता चिंता की बात नहीं है लेकिन उसी से रिलेटेटेड चीटिंग से जो एक मैंने पोल लिया था चैनल पर कि हैव यू एवर चीटेड इन एक्जामस और अबरि तो यह जो ओनर कोड है आईटी देली का स्पेसिकली इसमें क्या लिखा है यह मैं पढ़ रहा हूं तो सबसे पहला मुद्दा है कि I will not give or receive aid in examination that I will not give or receive unpermitted aid in class work in preparation of reports और in any other work that is to be used by the instructor as the basis of grading तो grading में जो सारी चीज़े यूज होने वाली है उसमें मैं unpermitted aid या फिर किसी भी तरह का aid यूज नहीं करूंगा जैसे किसी की मदद कोई परची या फिर ऐसी कुछ चीज़े तो obviously cheating का ही हो गया वह मामला next point है I will do my share and take an active part in seeing to it that others as well as myself uphold a spirit and letter of the honor code तो इसमें यह भी लिखा ह कि you will not take part in any group activity जिसमें यह हो रहा है कि आप यह नहीं बोल चकते है कि इसने मेरे सामने किया और मैंने तो सिर्फ रिपोर्ट नहीं किया It is expected that you actually report such cases which I think is pretty childish thing but यह honor code में आप sign करते हो कि I will not uphold such a spirit So it's better if you see something तो आपको रिपोर्ट करना ज़रूरी हो जाता है यह लिखा तो है यहां पे लेकिन हर professor अपने अपने हिसाब से अलग-लग rules बनाते है And हर professor का tolerance अलग-लग level का होता है ऐसी चीज़े जब कोई देखेगा अगर आप पकड़ेगा ऐसी चीज़ों में तो actually ऐसा हो सकता है कि हर professor अलग तरह से react करे और आपको अगर report करना पड़े disciplinary committee को तो उसका भी वो जो report होता है उस पे ही based सारी actions होंगी कि कितना बड़ा offense था यह explain किया गया है कि आप exactly क्या नहीं कर सकते तो basically copying from another's examination paper और allowing another to copy from one's paper तो आपको तो यह self-explanatory होगा then unpermitted collaboration, plagiarism और plagiarism के बारे में एक मैंने separate video बना रखा है you can actually watch that here मैं यहाँ पे link डाल दूँगा then revising and resubmitting a marked quiz और examination paper for regrading without instructors knowledge and consent कई बार लोग क्या करते हैं जो पुराना answer की है जो already लिखा हुआ है ऐसे हाथ में लग गया और इसी तरह का paper वो submit कर देते हैं या फिर report submit कर देते हैं assignment submit कर देते हैं senior से लेके वगएरा जो permissible नहीं है तो यह ध्यान रखना उसके बाद है giving or receiving unpermitted aid on take home examination of course take home examinations होती है कुछ-कुछ जिसमें आपको बूला गया होता है कि आप सिर्फ internet का ये particular website यूज कर सकते हो या फिर किसी particular type का book यूज कर सकते हो उतना ही आपको permitted होगा अगर आप चाहते हो तो आप कुछ भी कर सकते हो इसमें unpermitted aid आप ले सकते हो ये लेकिन counterproductive हो सकता है अगर प्रोफेसर को अगर ये realize हुआ और उन्होंने ये प्रूव कर दिया कि that you have used some unpermitted aid तो इसमें भी ध्यान देना इसके बाद representing as one's own work of another including information available on the internet तो ये plagiarism में ही आगया कि internet पे आपको कुछ मिल गया और आपने वो उठा के आपका काम है ऐसे दिखा दिया ठीक है उसके बाद है giving or receiving aid on an academic assignment under circumstances in which a reasonable person should have known that such aid was not permitted तो इसमें basically वही मुद्दा है लेकिन इसमें ये बोला गया कि आप ये भी नहीं बोल सकते कि और बापरे मेरे को पता ही नहीं था sir I am very sorry चीज ये है कि आपको पता होना चाहिए था and that is your fault that you did not know और इसी वज़े से ये वीडियो भी है आप ऐसा मत कहना आगे जाके कि मेरे को पता ही नहीं था ऐसा honor code मेंने sign किया है बापरे ऐसा नहीं चलेगा so be aware of this honor code and then competing a cyber offense such as breaking passwords and accounts and sharing passwords electronic copying planting viruses etc तो ये सारी चीज़े honor code में लिखी हुई है and you can actually go through the honor code writing जो मैंने अभी description में में डाल दूँगा आप पढ़ सकते हो and consume कर लो ठीक से ये हर किसी का subjective मामला होगा कि आपको honor code कितने level पर follow करना है लेकिन institute के हिसाब से आपने honor code बहुत seriously follow करना चाहिए and if you break the honor code and if you get caught तो गलती सिर्फ आपकी होगी at least you should know what consequences you are going to face if you get caught तब जाके आप ये नहीं बोल सकते कि अरे बाबरे इतनी सी गलती के लिए इतनी बड़ी शिक्षा मिल रही है इतनी सी गलती के लिए मिरको इतना जाद भुगतना पढ़ रहा है that is all of your mistakes so understand this म मैं और कुछ नहीं गहना चाहता है इस वीडियो में मैं सिर्फ आपको और को बताना चाहरा था because ऐसे कई बार होता है यह जो मैंने लास्ट दो मुद्दे बता है ना कि अरे मेरे को तो पता ही नहीं था and इतना सिरियस हो सकता है यह नहीं पता होना is your गलती और मेरा काम है आ रुख सकता है अपकी डिगरी भी नहीं मिलेगी आपको ऐसा भी कुछ हो सकता है so be aware of such practices and do not follow such practices जिसमें आपका honor code fail होगा so just मैं आशा करता हूं आपको यह वीडियो बहुत ज़रूरी information देगा and just hit like and if you have not subscribe to the channel subscribe उसे मेरा motivation वड़ता है and I'll keep bringing you more and more content मिलेंगे जल्दी एक नए पीते रहे है टाटा